नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो आज चलिए ट्रिपल ट्रिपल सी में मॉडल पेपर फाइव सॉल्व करते हैं, जिसमें जीके और साइंस के पाँच, पांचवा पार्ट है और ये अति संभावित सीरीज है, जिसमें पचहत्तर क्वेश्चन शामिल होंगे जीके और साइंस के। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, गार्गी ने वाद विवाद में अज्ञेय याज्ञवल्क्य को चुनौती दी थी, इसका उल्लेख किस उपनिषद में या कहाँ पर मिलता है? तो बृहदारण्यक उपनिषद में इसका उल्लेख मिलता है। अणुव्रत का सिद्धांत ये किससे संबंधित है, किस जैन धर्म से? तो ये जैन धर्म से संबंधित सिद्धांत है। एलोरा में प्रसिद्ध शिव मंदिर, जिसको कैलाशनाथ मंदिर भी के नाम से भी जानते हैं, इसका निर्माण किसने कराया था? तो राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। सूफी संत और वो किन सिलसिलों से संबंधित थे, इसका सुमेलन करते हैं। शेख निज़ामुद्दीन औलिया चिश्तिया सिलसिले के थे, बहाउद्दीन जकारिया ये सुहरावर्दी थे, मीर मियाँ या मियाँ मीर सॉरी ये कादरी सिलसिले से थे, और अहमद सिरहिंदी ये नक्शबंदी सिलसिले से संबंधित थे। पुर्तगालियों द्वारा कालीकट से ले जाए जाने वाले कालीकट के सूती कपड़े यूरोप की मार्केट्स में आमतौर पर क्या कहलाते थे? तो यूरोप में जो सूती कपड़े थे कालीकट से जो ले जाते थे वो लोग, वो कैलिको नाम से जाने जाते थे। अंग्रेजों द्वारा भारत में जो व्यापारिक केंद्र स्थापित किए गए वो जगह के अनुसार उनका क्या क्रम था? तो सूरत में 1613 में सबसे पहले, उसके बाद मद्रास में सोलह सौ उनतालीस में, फिर बम्बई में सोलह सौ सत्तासी में और कलकत्ता में सोलह सौ अट्ठानवे में ये क्रम था उनके व्यापारिक केंद्रों के स्थापना का। ब्रिटिश शासन में अंग्रेज असम एवं मद्रास में किसानों को क्रमशः क्या उगाने के लिए मजबूर करते थे? तो असम में जो है चाय के उत्पादन के लिए या चाय उगाने के लिए किसानों से को मजबूर किया जाता था। मद्रास में चावल की खेती करने के लिए उनको मजबूर किया जाता था। इसके अलावा किसानों को बंगाल में जूट उगाने के लिए और संयुक्त प्रांत जो आज का उत्तर प्रदेश है उसमें गन्ना के उगाने के लिए अंग्रेज जो है ज़बरदस्ती करते थे। इंडिया होम रूल सोसाइटी का गठन किसके द्वारा किया गया था? श्याम जी कृष्ण वर्मा के द्वारा लंदन में इंडिया होम रूल सोसाइटी का गठन किया गया था। ठगी प्रथा का उन्मूलन इसका कर, करने वाला गवर्नर जनरल कौन है? लॉर्ड विलियम बेंटिक, जिसने कैप्टन स्लीमैन की नियुक्ति की थी स्पेशली ठगी प्रथा के उन्मूलन के लिए, और उस समय हजारों ठगों को गिरफ्तार करके उनको फांसी दे दी गई थी।
भारत में प्रथम टेलीग्राफ लाइन कहाँ से कहाँ तक बिछाई गई थी? कलकत्ता से आगरा के मध्य अठारह में सर्वप्रथम टेलीग्राफ लाइन बिछाई गई थी। रिट जो न्यायालय द्वारा किसी सरकारी अधिकारी को उसके आधिकारिक कार्यों एवं कर्तव्यों के निर्वहन के लिए जारी किया जाता है तो उस रिट को हम परमादेश या रिट ऑफ मैंडमस के नाम से जानते हैं। कुछ ऐसे मूल अधिकार हैं भारतीय संविधान में जो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं, तो उनका अनुच्छेद याद रखिए हमेशा, अनुच्छेद 15, 16, 19, 29 और 30, ये सभी अधिकार जो है ये केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं, ये विदेशी नागरिकों को नहीं प्राप्त हैं। फिर कुछ अनुच्छेद और उनके प्रावधानों का सुमेलन करते हैं। तो अनुच्छेद 44 जो है ये क्या है? समान नागरिक संहिता के से संबंधित है। 48 ए पर्यावरण संरक्षण, वन एवं वन्यजीव सुरक्षा से संबंधित है। उनतालीस ए समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता के लिए संबंधित है। और 43 ए उद्योगों के प्रबंधन में कर्मकारों की भागीदारी से संबंधित है तैंतालीस ए। और अनुच्छेद इकतालीस है कुछ मामलों में काम, शिक्षा और सार्वजनिक सहायता प्राप्त करने का अधिकार। तो ये जितने भी अनुच्छेद हैं ये सब राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में अंतिम रूप से प्रमाणित करने का अधिकार किसको है? तो लोकसभा अध्यक्ष द्वारा ये प्रमाणित किया जाता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, और जब वो एक बार प्रमाणित कर देता है तो उस वो जो है फाइनल होता है, उसके बाद उस पर कोई भी डिस्कशन नहीं होता है। तो आर्टिकल 110 3 और 110 4 में ये व्यवस्था दी गई है। अब सुमेलन करते हैं कुछ प्रदेश के लोकसभा सीट और राज्यसभा सीटों से। तो उत्तराखंड में लोकसभा की 5 सीटें हैं और राज्यसभा की 3 सीटें हैं। उड़ीसा में 21 सीटें लोकसभा की हैं और 10 सीटें राज्यसभा से हैं। इसी प्रकार त्रिपुरा में 2 सीट लोकसभा की और 1 सीट राज्यसभा की, और कर्नाटक में 28 लोकसभा सीटें हैं और 12 राज्यसभा की सीटें हैं। भारत में प्रधानमंत्री के की नियुक्ति संबंधी प्राविधान किस अनुच्छेद में दिए हुए हैं? अनुच्छेद 75 ए में प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी और किस प्रकार की जाएगी इसका प्राविधान दिया हुआ है। अब कुछ संघ राज्य क्षेत्र हैं, उनके उच्च न्यायालय किन अधिकारिता क्षेत्रों में आते हैं, यानी उनका उच्च न्यायालय कौन सा पड़ता है? तो पांडिचेरी का जो उच्च न्यायालय है वो मद्रास है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह का कलकत्ता है। लक्षद्वीप का उच्च न्यायालय केरल हाई कोर्ट है और इसी प्रकार दमन द्वीप का बम्बई हाई कोर्ट जो है उच्च न्यायालय है। सीएजी यानी नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इनका कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी पहले हो। और सीएजी का वर्णन भारतीय संविधान में कहाँ किया गया है? अनुच्छेद 148 के अंतर्गत। भारत का मुख्य कानूनी सलाहकार कौन होता है? तो अटार्नी जनरल ऑफ इंडिया या भारत का महान्यायवादी भारत का मुख्य कानूनी सलाहकार होता है भारत सरकार का। और ये अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार इसकी नियुक्ति एवं अनुसरितें होती हैं। United Nations Conference on Environment and Development, जिसको यूएनसीईडी के नाम से जानते हैं, इसके द्वारा ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। तो ये 14 जून उन्नीस सौ बानवे को किया गया था। कर्क रेखा और मकर रेखा के जो बीच का क्षेत्र होता है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम उष्ण कटिबंध जो है या, या ट्रॉपिक, ट्रॉपिकल एरिया के नाम से जानते हैं। डो, इसी प्रकार डोल्ड्रम जो निम्न वायुदाब क्षेत्र होता है, इसकी स्थिति कहाँ होती है? पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर पाँच डिग्री दक्षिणी अक्षांश के बीच जो क्षेत्र है उसको डोल्ड्रम या निम्न वायुदाब क्षेत्र जो है के नाम से जानते हैं। श्रीलंका का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? पिडरूटा गाला या माउंट पेट्रो, ये श्रीलंका का सर्वोच्च शिखर या सर्वोच्च चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टी नाइन्थ या उनचासवीं समांतर रेखा किन दो देशों के बीच में है? यूएसए और कनाडा के मध्य में ये रेखा है। अब देश और उनकी राजधानी, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी के इधर के जो क्वेश्चंस हैं जो है आए हुए, उनमें देश और राजधानियों से भी क्वेश्चन काफ़ी पूछे गए हैं। तो चलिए देखते हैं इनका जो है। आयरलैंड की राजधानी डबलिन है, न्यूजीलैंड की वेलिंगटन, यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी है, डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है, फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है, म्यांमार की राजधानी नायपीडा या नेपाइडो इसकी राजधानी है। फिर मालदीव की राजधानी माले है, कनाडा की राजधानी ओटावा, स्पेन की राजधानी मैड्रिड है, पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन और चेक रिपब्लिक की राजधानी प्राग है और नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। तो मुझे उम्मीद है इसमें आपको जो है ज़्यादातर राजधानियाँ पता होंगी, क्योंकि इसमें ऐसी कोई खास दिक्कत वाली चीज़ नहीं है। ये हम लोग जो है बचपन से या हमेशा जो है ये चीज़ पढ़ते आए हैं। फिर पृथ्वी के भूपर्पटी तथा मेंटल, ये दो परतें जो होती हैं भूपर्पटी के बाद इनके बीच में जो असंबद्धता पाई जाती है उसको हम क्या कहते हैं? मोह असंबद्धता। यही भूपर्पटी तथा मेंटल के बीच में एक तरह के सीमा रेखा बनाने का काम करता है।
स्वेज नहर का उत्तरी प्रवेश द्वार पर कौन सा बंदरगाह स्थित है? उत्तरी प्रवेश द्वार पर पोर्ट सईद नामक बंदरगाह है और दक्षिणी प्रवेश द्वार जो है स्वेज नहर का, उस पर पोर्ट सुएज स्थित है। स्वेज नहर लाल सागर और भूमध्य सागर को आपस में जोड़ने का काम करता है। सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाले जो है विश्व के देशों का क्रम क्या है? तो विश्व में सबसे ज़्यादा आबादी इंडोनेशिया में पाई जाती है, उसके बाद पाकिस्तान में और भारत में। तो ये तीन जो है मुस्लिम आबादी वाले शीर्ष देश हैं। जननांकी अभिलक्षणों के आधार पर भारत का वर्गीकरण जनसंख्या चक्र के किस चरण में किया जाता है? तो जननांकी अभिलक्षणों के आधार पर भारत जो है तीसरे चरण में चल रहा है और तीसरे चरण को विलंबित विस्तारशील चरण के नाम से भी जानते हैं। वातावरण में क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैसों के उत्सर्जन के पर प्रतिबंध लगाने संबंधी पहला प्रोटोकॉल कौन सा था? तो पहला प्रोटोकॉल था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जो एक एक उन्नीस सौ नवासी से प्रभावी हुआ था। और आज की डेट में इस पे जितने भी यूनाइटेड नेशंस के सदस्य देश हैं, सभी द्वारा इस पे हस्ताक्षर किए जा चुके हैं। भारत के लिए यूरेनियम का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन सा है? कनाडा, जो 15-16 के नवीनतम डाटों के अनुसार है। और यूरेनियम के शीर्ष उत्पादक देश 2016 का जो फाइनल डाटा है उसके अनुसार कजाकिस्तान, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया, ये जो है शीर्ष देशों का क्रम हो गया। अब कुछ देश और इनकी स्थानीय पवन को सुमेलित करना है। ऑस्ट्रेलिया विली विली, जापान और चीन के तटों पर टाइफून नामक स्थानीय पवन चलती है। फ्रांस में मिस्ट्रल और वेस्टइंडीज में हरिकेन। इंद्रधनुष या रेनबो जो बारिश के सामने समय जो है बनता है, तो उसके पीछे कौन सी प्रकाशीय घटना होती है? तो परावर्तन, पूर्ण आर्थिक परावर्तन और अपवर्तन, ये तीनों ही घटनाएँ उसका कारण होती है। इंद्रधनुष दो तरीके से बनता है। पहला होता है प्राथमिक, इसमें क्या होता है, दो बार अपवर्तन की घटना के बाद एक बार परावर्तन की घटना होती है। यानी जो बारिश की बूंदों पे सूर्य का आपतित प्रकाश होता है वो दो बार अपवर्तित होता है, उसके बाद एक बार परावर्तित होता है, तब प्राथमिक इंद्रधनुष बनता है। और इसकी एक और विशेषता क्या है, इसमें लाल रंग बाहर की ओर होता है और बैगनी रंग अंदर की ओर होता है। वहीं पर द्वितीयक इंद्रधनुष जो है, इसमें दो बार अपवर्तन की घटना, उसके बाद दो बार परावर्तन की घटना घटती है। इस कारण बैगनी रंग जो है बाहर की ओर और लाल रंग इन अंदर की ओर इसमें दिखाई देता है। एशिया की विशालतम परावर्ती दूरबीन कहाँ पर स्थित है? ये वेणु बापू वेधशाला में स्थित है, जो कि तमिलनाडु के वेल्लोर जिले के कवालूर नामक स्थान पर स्थित है।
हाइड्रोजन परमाणु की लाइमन श्रेणी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम यानी विद्युत चुंबकीय तरंगों के जो स्पेक्ट्रम के किस परास में आती है, यानी किस रेंज में आती है, तो ये अल्ट्रावायलेट या पराबैंगनी परास के अंतर्गत हाइड्रोजन परमाणु की लाइमन श्रेणी आती है। यदि किसी भी की विमान की या किसी भी जो है उड़ने वाली वस्तु की जो है मैक संख्या एक हो तो उस पिंड की गति कितनी होगी? मैक संख्या एक का मतलब है कि ध्वनि की चाल के बराबर उसकी गति है। विद्युत आवेश के संरक्षण का सिद्धांत, ये विद्युत आवेश के संरक्षण का सिद्धांत है। इसकी खोज की गई थी बेंजामिन फ्रैंकलिन तथा विलियम वाटसन द्वारा। यदि किसी चुंबक का कोई तीसरा ध्रुव हो, ये सब क्वेश्चन बहुत बार पूछे जा चुके हैं, तो वो क्या कहलाता है? तो वो परमा, परिणामी ध्रुव कहलाएगा, यानी कॉन्सिक्वेंट पोल के नाम से उसको जाना जाएगा। उपग्रह संचार यानी सैटेलाइट कम्युनिकेशन के लिए प्रयुक्त इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन कौन सा होता है? माइक्रोवेव्स का उसमें यूज होता है, जिनको हम हिंदी में सूक्ष्म तरंगों के नाम से जानते हैं। आईसीएमपी जो कंप्यूटर से रिलेटेड है, इसका फुल फॉर्म क्या है? Internet control message protocol. किस प्रोटोकॉल का प्रयोग सर्वर से ईमेल को पुनः प्राप्त करने के लिए किया जाता है? पॉप थ्री। ये जो है एक प्रोटोकॉल है जो उसका प्रयोग सर्वर से ईमेल को पुनः प्राप्त करने के लिए किया जाता है। कम कंप्यूटर्स के जो माइक्रो प्रोसेसर होते हैं उनके कितने भाग होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। उसके तीन भाग होते हैं। पहला भाग कहलाता है रजिस्टर्स, दूसरा जो है एएलयू यानी अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट, और तीसरा भाग जो है प्रोसेसर का कंट्रोल यूनिट के नाम से जाना जाता है। पहला व्यवहारिक प्रयोग वाला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा था? उसका नाम था ENIAC, electronic numerical integrator and calculator, ये इसका फुल फॉर्म था इनियैक का। और इसमें जो है जैसे आजकल जो है सिलिकॉन चिप्स और माइक्रो प्रोसेसर्स का यूज होता है, तो इसमें वैक्यूम ट्यूब का उपयोग हुआ था और इसका आविष्कार सन 1946 में जेपी एकर्ट और जॉन मॉक्चली ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्थिर ताप पर किसी गैस का आयतन कम करने पर उसका दाब क्या होगा? दाब बढ़ जाएगा। तो ये आप क्लियर है कि वायल का नियम आपने पढ़ा ही होगा, P inversely proportional to one oblique V, यानी अगर जो है आयतन बढ़ेगा तो दाब भी बढ़ जाएगा, आयतन कम होगा तो सॉरी दाब बढ़ जाएगा, लेकिन शर्त क्या है कि गैस का ताप स्थिर रहना चाहिए। पेट्रोल का स्फोटक रोधी गुण यानी एंटी नॉकिंग जो प्रॉपर्टी होती है, जिसको हम कहते हैं ऑक्टेन संख्या, जिससे, जिसमें जिसको नापा जाता है, तो इस स्फोटक रोधी गुण को बढ़ाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? टेट्रा एथिल लेड मिलाया जाता है, जिसका फार्मूला यह लिखा हुआ है, और एंटी नॉकिंग एजेंट कहते हैं टेट्रा एथिल लेड को। बायोडीजल का जो उत्पादन किया जाता है, जैसे जेट्रोफा प्लांट है और अन्य प्लांट हैं, इनसे, तो इसमें रासायनिक प्रक्रम यानी केमिकल प्रोसेस क्या अपनाया जाता है, तो इसमें एस्टेरिफिकेशन एवं ट्रांस एस्टेरिफिकेशन का प्रोसेस अपनाया जाता है। सिलिकॉन किसका पॉलीमर है? सिलिकॉन का मोनोमर क्या है? डाई एल्किल डाइक्लोरोसिलेन, मतलब डाई एल्किल डाइक्लोरोसिलेन जब के कई सारे मोनोमर्स मिल जाते हैं तो ये जो है सिलिकॉन बना देता है। नॉयलान का आविष्कार किसने किया था? नायलॉन का आविष्कार डॉक्टर वैलेस एच कैराथर्स ने किया था 1935 में। नेल पॉलिश रिमूवर जो होता है, इसमें कौन सा केमिकल होता है? इसमें एसीटोन होता है। बर्न्ट लाइम यानी दग्ध चूना या बिना बुझा हुआ चूना, इनको ये क्या होता है? सी ए ओ यानी कैल्शियम ऑक्साइड को बर्न्ट लाइम कहते हैं। ब्लैक लंग नामक डिजीज किस किन तरह कहाँ पर हो जाता है? तो कोयला खान में काम करने वाले मजदूरों को, कर्मचारियों को ब्लैक लंग डिजीज जो कोयले की जो है धूल होती है उसके कारण हो जाता है। सुमेलन करना है हमको। एनिमल स्टार्च कौन सा होता है? ग्लाइकोजन। पेप्सिन का क्या कार्य है? ये प्रोटीन का पाचन करता है। अग्नाशयी रस या पैनक्रियाटिक जूस कौन सा होता है? ट्रिप्सिन। कोलेस्ट्रॉल का संश्लेषण कहाँ पर होता है? लीवर में होता है। फिर सुमेलन करना है। ये मैंने सुमेलन वाले क्वेश्चन ज़्यादा बना रखे हैं जिससे आपका छोटे-छोटे में जो है आपके कई सारे फैक्ट कवर हो जाएं। तो किण्वन या फर्मेंटेशन ये क्या होता है? ये एक प्रकार का अवायवीय श्वसन है यानी एनएरोबिक रिस्पायरेशन है। अवायवीय श्वसन किसे कहते हैं? जिस श्वसन में ऑक्सीजन यूज नहीं होती है। ईस्ट क्या है? ईस्ट एक कवक या फंजाई है। इलियम कौन क्या होती है? छोटी आंत का जो अंतिम सिरा होता है, लास्ट पार्ट होता है, उसको इलियम के नाम से जानते हैं। डायस्टेज एंजाइम कहाँ से सिक्रीट होता है? ये लार ग्रंथि या सलेवरी ग्लैंड से सिक्रीट होता है। डायस्टेज एंजाइम करता क्या है? स्टार्च को माल्टोज में तोड़ता है और फिर माल्टोज को डेक्सट्रोज में तोड़ देता है।
पित्त या बाइल का उत्पादन और स्रावण सिक्रीशन किसके द्वारा किया जाता है? लीवर के द्वारा किया जाता है। परंतु इसका भंडारण कहाँ पर होता है? पित्ताशय या गाल ब्लैडर में बाइल का भंडारण होता है। और बाइल जूस जो होता है इसका पीएच कितना होता है, क्योंकि ये क्षारीय होता है, तो 7.6 से लेके 8.6 तक इसका पीएच का मान होता है। <clears throat> फिर और सुमेलन करते हैं। कैल्शियम का अवशोषण के लिए आवश्यक क्या है? Vitamin D. Cod liver oil या जो मछली का तेल होता है उसमें कौन से विटामिन पाए जाते हैं? विटामिन ए और डी। पेलाग्रा डिजीज किस वजह से होती है? विटामिन बी थ्री की कमी से होती है। और स्कर्वी डिजीज जो होती है विटामिन सी की कमी से होती है। अभी और सुमेलन हमको देखते हैं। नाइट्रोजन युक्त कौन सा विटामिन होता है? विटामिन बी नाइट्रोजन युक्त होता है। जेरोप्थेलिमिया रोग किसकी कमी से होता है? विटामिन ए की कमी से। थ्रोम्बोप्लास्टिन का गठन या संश्लेषण किसके सहायता से किया जाता है? विटामिन के की सहायता से किया जाता है। तभी कहा जाता है कि विटामिन के का रक्त के थक्का जम बनने में बहुत ही इंपॉर्टेंस होता है। और आंत के बैक्टीरिया क्या करते हैं? विटामिन के का संश्लेषण करते हैं। फिर श्वसन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य सांस लेने में जो वायु लेता है उसमें ऑक्सीजन कितने परसेंट लगभग होती है? लगभग 21% जो है उसमें ऑक्सीजन को वो लेता है। और जो सांस छोड़ता है मनुष्य बाहर की ओर उसमें 16% के लगभग ऑक्सीजन होती है। सामान्य मनुष्य एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? 14 से 18 बार सांस लेता है। और 100 एम एल प्योर ब्लड में रुक्त शुद्ध रक्त में जो ऑक्सीजन वहन की जाती है उसकी मात्रा कितनी होती है? 20 एम एल उसमें ऑक्सीजन होती है। अब ब्लड डोनेशन से रिलेटेड जो है दो फैक्ट देखते हैं जो आप पहले से भी जानते हैं। यूनिवर्सल डोनर किसको कहते हैं? वैसे तो कंप्लीट ओ ग्रुप को यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है, लेकिन अगर स्पेसिफिकली कहीं पूछ ले ओ पॉजिटिव ओ निगेटिव और सारे दिए हों तो आपको ओ निगेटिव माना जाता है, क्योंकि ओ निगेटिव जो है उसमें कुछ खासियत होती है, वो किसी को भी जो है ब्लड दे सकता है। और यूनिवर्सल रिसिपिएंट क्या कौन सा होता है? ए बी, ए बी पॉजिटिव होता है। और केवल अगर ग्रुप ही पूछा जाए तो जो है आप ए बी ग्रुप भी लगा सकते हैं अगर ऑप्शन में आपके दिया हो। हृदय की धड़कन को उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन सा होता है? थायरॉक्सिन हार्मोन, जो थायराइड ग्लैंड द्वारा सिक्रीट किया जाता है। फिर ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन या दुग्धजनक हार्मोन कहाँ से सिक्रीट होता है? पिट्यूटरी ग्लैंड से। सेक्स हार्मोन्स कहाँ से सिक्रीट होते हैं? एड्रिनल ग्लैंड से।
ग्रोथ हार्मोन्स जो वृद्धि हार्मोन्स होते हैं जैसे सोमेटोट्रोपिन, इसका सिक्रीशन कहाँ से होता है? पिट्यूटरी ग्लैंड से होता है। और शरीर का ताप नियंत्रण केंद्र मस्तिष्क में कहाँ पर होता है? हाइपोथैलेमस में होता है। कुछ और सुमेलित करते हैं, हार्मोन से ही रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। आपातकालीन हार्मोन किसको कहते हैं? एड्रेनालिन हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहते हैं, क्योंकि जब हमारा शरीर किसी संकट में होता है तो ऑटोमेटिक एड्रेनालिन का सिक्रीशन होने लगता है, जिससे हमारे अंदर एक डिसीजन मेकिंग पावर और जो है शरीर को सुरक्षित करने के लिए तुरंत क्या उपाय करने हैं इसके बारे में प्रतिक्रिया होती है। इंसुलिन कहाँ से सिक्रीट होता है? इंसुलिन हार्मोन ये पैनक्रियाज की या अग्नाशय की जो बीटा सेल्स होती हैं उससे सिक्रीट होता है। एंड्रोजन एंड टेस्टोस्टेरोन ये क्या है? दोनों मेल सेक्स हार्मोन्स हैं मनुष्य में, तो ये मेल सेक्स हार्मोन्स इसके साथ सुमेलित होंगे। प्रोजेस्ट्रॉन का स्रावण जो महिला फीमेल सेक्स हार्मोन होता है, ये कॉर्पस ल्यूटियम से इसका सिक्रीशन होता है। फिर जो है अब थोड़े से इन्वायरमेंट से रिलेटेड हम देखते हैं क्वेश्चन। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी इंडिया में? 1973 में। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में पारित हुआ। आईयूसीएन रेड डाटा बुक, इसमें क्या होता है? इसमें जो विलुप्त प्राय प्रजातियां होती हैं उनका डाटा जो है लिखा जाता है। और जापान में एक यूसो रोग जो है बहुत कॉमनली फैला था, जो पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफिनाइल नामक एजेंट के कारण होता है। फिर पर्यावरणीय संदर्भ में थ्री आर यानी ट्रिपल आर का क्या अर्थ निकाला जाता है? रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल, यानी कम करो, दोबारा यूज करो और उसको रिसाइकिल करो। जलीय जीवों को जीवित रहने के लिए अपेक्षित अनुकूलतम घुलित ऑक्सीजन या डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन का स्तर पानी में कितना होना चाहिए? चार से छः मिलीग्राम पर लीटर ये ऑक्सीजन का अपेक्षित स्तर होना चाहिए। फिर हमको सुमेलन करना है। Test and treaty treat policy ये किससे रिलेटेड है? ये एड्स और एचआईवी के उपचार हेतु से संबंधित है। कालाजार जो रोग होता है इसकी वाहक कौन सी होती है? सिकता मच्छी मक्खी हिंदी में कहते हैं <clears throat> या सैंड फ्लाई। फ्लैट वर्म या चपटे कृमियों का अध्ययन क्या कहलाता है? हेलमिंथोलॉजी के नाम से जाना जाता है। मोलस्का का अध्ययन क्या कहलाता है? मैलेकोलॉजी कहलाता है। चिकन पॉक्स वेरियोला वायरस के कारण होता है। और टिटनेस का जो बैक्टीरिया होता है वो कौन सा होता है? क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी, ये इसका बैक्टीरिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विनिवेश आयोग यानी डिसइन्वेस्टमेंट कमीशन जो उन्नीस सौ छियानवे में बना था, इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जीवी रामकृष्णा इसके प्रथम अध्यक्ष थे। अब विनियोग आयोग, विनिवेश आयोग का नाम बदल के दीपंक, दीपम कर दिया गया है, यानी department of investment and public assets management. अब कुछ आर्ट एंड कल्चर से जो है रिलेटेड क्वेश्चंस देखते हैं। तो नृत्यांगनाएं और नृत्य कौन सा है? राधा रेड्डी कुचिपुड़ी नृत्य से संबंधित हैं, जो आंध्र प्रदेश का नृत्य होता है। पद्मा सुब्रमण्यम ये भरतनाट्यम नृत्य से संबंधित हैं, जो तमिलनाडु का नृत्य है। सितारा देवी कथक कलाकार हैं और माधुरी दीक्षित कथक कलाकार हैं। <clears throat> आगे देखते हैं कुछ और कलाकार, उनकी कलाएं। यामिनी कृष्णमूर्ति भारतनाट्यम से संबंधित हैं। एस एस सुब्बुलक्ष्मी ये गायिका हैं। विष्णु दिगंबर पलुस्कर ये संगीतकार हैं। पंडित शिव कुमार शर्मा <clears throat> ये संतूर वादक हैं। फिर मुथु स्वामी दीक्षित ये कर्नाटक से संगीत से इनका संबंध है। परवीन सुल्ताना ये एक गायिका हैं, हिंदुस्तानी गायिका। एस एस गोपाल कृष्णन वायलिन वादक हैं। नंदलाल बोस इंपॉर्टेंट है, ये एक चित्रकार हैं। गोविंद स्वामी पिल्लई ये भी एक वायलिन वादन है। जुबीन मेहता काफ़ी फेमस नाम है, संगीतकार हैं। हरिप्रसाद चौरसिया ये बांसुरी वादक हैं, जिनके बारे में सभी लोग जानते हैं लगभग। पुस्तकें और लेखक जो है टू लाइफ्स ये लिखी गई है विक्रम सेठ द्वारा। The world outside my window ये रस्किन बॉन्ड का बेस्ट सेलर नॉवेल है। आइडल्स ये सुनील गावस्कर की बुक है। My country my life Lal Krishna Advani द्वारा लिखी गई बुक है। इसके बाद द ग्रेट इंडियन नॉवेल ये शशि थरूर द्वारा लिखित एक नॉवेल है। उत्तर प्रदेश की झीलें और ताल और कुंड, इनका सुमेलन करना है। यूपी स्पेशल में इस तरह के क्वेश्चन आएंगे। तो करेला झील कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में। कीठम झील आगरा में स्थित है। लीलौर झील बरेली में स्थित है। नैया झील प्रतापगढ़ में है। गौर झील रामपुर में स्थित है और छितौरा झील ये बहराइच में स्थित है। अब आगे और भी देखते हैं। दरवन झील अंबेडकर नगर में स्थित है। विसैथा ताल ये रायबरेली में स्थित है। देवरिया ताल, नाम से तो लग रहा है देवरिया, लेकिन ये स्थित कहाँ पर है? कन्नौज में। दहर झील हरदोई में स्थित है। सुरहा ताल कई बार आ चुका है, इंपॉर्टेंट है, बलिया में स्थित है। और औंधी ताल ये वाराणसी में स्थित है।
अब नदियाँ और वो उत्तर प्रदेश में कहाँ से प्रवेश करती हैं या उनकी उत्पत्ति कहाँ से होती है, ये देखते हैं। गंगा नदी उत्तर प्रदेश में बिजनौर से प्रवेश करती है, यमुना सहारनपुर से, गंडक नदी महाराजगंज से प्रवेश करती है, शारदा या काली नदी पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट में, केन नदी बांदा से और टोंस नदी इलाहाबाद से प्रवेश करती है। अब आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की कृषि योजनाएँ और वो कब प्रारंभ हुई थी। बार बार ये क्वेश्चन रिपीट होके आते हैं सभी एग्जाम्स में। किसान मित्र योजना 18 जून 2001 को प्रारंभ हुई थी। किसान बही योजना उन्नीस सौ बानवे में प्रारंभ हुई थी। किसान वृद्धावंशन वृद्धावस्था पेंशन योजना 2 अक्टूबर 2003 को। कृषक दुर्घटना बीमा योजना ये 2004 में स्टार्ट हुई थी। और किसान क्रेडिट कार्ड योजना ये उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में स्टार्ट हुई थी। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने 75 जो है अति महत्वपूर्ण फैक्ट देखे। ये तो नाम था क्वेश्चंस का 75, लेकिन फैक्ट उसके दुगने हैं। इसीलिए मैं ये सीरीज बना रहा हूँ जिससे आपका जो है जितने भी एरिया हैं आपके सिलेबस के सब में से कवर होता चले। अगर मैं एक चीज़ को लेके चलूँगा तो एक चीज़ ही लंबी खिंच जाएगी और सारे जो है आस्पेक्ट आपके सिलेबस के नहीं कवर हो पाएंगे। तो इस सीरीज को फॉलो करते रहिए। नमस्कार, धन्यवाद।